जहीं दोस्तो आज की इस वीडियो में 5 कमाल के काफी मज़दार एप्स देखने वाले हैं खास कर स्टुडेंड के लिए सभी एप्स काफी इश्फूल हो सकता हैं और यह सभी एप्स Google Play Store पर बिल्कुल फिरी में अभीलेबल हैं जिने आप इंस्टोल कर सकते हैं और यहार आपको पता ही है जो एप्स इस्टोल करने के बाद आपको फसंद नहीं आए उसके साथ क्या करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एप से और फर्स्ट एप है एना टोमी 3D बोंस एंड और गन्स दोस्तो यह काफी कमाल का आप है हुमन बड़ी को डीपली और 3D में समझने के लिए इस एप में human body के सबी system जैसे muscular system, circular system, nervous system, respiratory system और सबी तरह के bones, joint, muscles, balance और heart के 3D models काफी detail में देखने को मिलता है जिसे आप zoom या 3D में rotate करके human body के किसी भी अंग को एक दूसरे layer के साथ connect करके बड़ी असानी से देख सकते हैं और किसी भी अंग को पुड़ा detail में समझ सकते हैं ये different विदेशी language में आता है जिसे आप English में इज़ कर सकते हैं लेकिन ये Hindi में नहीं आता है ये एप बिलकुल free में play store पर अभी लेबल है और इसे play store पर 4.5 का rating मिला हुआ है और इसे अभी तक 1.000.000 से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है इस list में second app है physics lab दोस्तो इस एप को उज़ कर आप अपने mobile में physics के देर सारे experiment को 3D में perform कर सकते हैं इस एप में पहले से ही बहुत सारे experiment दिया हुआ है जिनका value आप change करके अलग-अलग experiment को कर सकते हैं और इस एप में daily reward भी मिलता है जिसका इवज आप कोई सारे features को open करने के लिए कर सकते हैं इस एप को आप English में यूज कर सकते हैं यदि आपको चाइनी जाता है तो फिर इसमें दिये गए quiz और discussion का भी इजगा सकते हैं इस एप को play store पर 4.3 का rating मिला हुआ है और इसे एक लाग से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किये हुए हैं यार हमने बाइवाल student के लिए first एप दिखाया physics वाल student के लिए second एप दिखाया है लेकिन engineering वालों के लिए कोई एप नहीं दिखाया तो यार engineering वालों के लिए भी लाए है 3D engineering animation आप यार इस एप में बहुत सारे 3D models दिया हुआ हैं जिसे आप 3D में zoom और rotate करके different angle में देख सकते हैं आप animation को play post कर सकते हैं और different layer के साथ animation को देख सकते हैं आप model के किसी भी component पर किलिक करके 3D में देख सकते हैं और इसका पूरा detail को read कर सकते हैं यार ये काफी अच्छा app है किसी भी model को 3D और animation के साथ deeply में समझने के लिए इस app में किसी भी परकार का add देखने को नहीं मिलता है और इसे आप play store से बिल्कुल free में install कर सकते हैं इसे play store पर 4.4 का rating मिला हुआ है और इसे अब तक 1 million से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है लिस्ट में 4 नमर परा एप है periodic table तो ये science वाले student के लिए काफी useful app हो सकता है इस app में सबसे latest update के periodic table के element दिये गए है उतना ही नहीं दोस्तों अगर आपको जिस भी element का पुरा detail चाहिए तो उस पर click करके उसका पुरा detail को read कर सकते हैं इसे google play store से बिल्कुल free में install कर सकते हैं और जब चाहिए से open करके periodic table के किसी भी element को अच्छे से अधेन कर सकते हैं इसे play store पर 4.8 का rating मिला हुआ है और इस app को 5 million लोगों ने download कर रखा है इस app को एक बार अपने mobile में जरूर इंस्टोल कीजिएगा आपको काफी अच्छा प्रियोडिक table में experience मिल सकता है नेक्स्ट एफ है फर्मूलिया दोस्तों ये app किसी भी student के लिए काफी useful हो सकता है क्योंकि ये एक फर्मूला का एफ है जिसमें math, physics, chemistry और fundamental फर्मूला अलग अलेक्शन के साथ पुरा डिटेल में दिया गया है और इसमें periodic table भी पुरा डिटेल में दिया गया है किसी भी element पर किलिक करके उसका फुरा डिटेल देख सकते है अपने mobile में इस app को install कर किसी भी समय फर्मूला को पड़ और याद कर सकते है इस app को 5 लग से ज़्यादा लोगों ने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है और इस app 4.7 का rating अप तक मिल चुका है तो दोस्तों यहीं थे 5 कमाल के काफी मज़दार और इस फूल एप आपको कौन सा app सबसे अच्छा लागा और कौन सा app आप इंस्टोल करने वाले हो कमेंट मॉक्स में हमें जुरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कूल मत भूईएगा तो फिर चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिंदे